नमस्कार दोस्तों, आपका अपना चैनल Akash ETP में हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज हमारी स्टोरी का टाइटल है The Crane And The Crab. Crane, crane का अर्थ होता है एक सारस भी होता है और क्रेन का अर्थ होता है जो बाहर उठाते हैं, जो बड़े-बड़े पत्थर उठाते हैं उसे भी क्रेन बोलते हैं। यहाँ सारस हो रहा है, ये सारस, ये रहा सारस, ठीक है। और क्रेब, क्रेब का मतलब होता है केकड़ा, ये रहा केकड़ा, सारस और केकड़ा। चलो स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। It was peak summer, summer यानी गर्मी, पीक यानी चरम सीमा पर या चोटी भी बोल सकते हैं, ठीक है। यहाँ चरम सीमा पर यूज करेंगे। गर्मी का मौसम चरम पर था। Water in many lakes had dried, dried यानी सूखना, लेक्स यानी झीलें, और कई पानी की झीलें सूख गई थी। Animals in the forest near the lakes started to relocate. Relocate यानी शरण लेना या स्थानांतरित होने या एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना। फॉरेस्ट यानी जंगल, नियर यानी पास में, लेक्स यानी झील, स्टार्टेड यानी शुरू करना, और जानवर झील के पास जंगल में जाना शुरू कर दिया। They went in search of palace with more water. Water यानी पानी, वेंट यानी जाना, सर्च यानी खोजना, पैलेस यानी जगह, और वह अधिक, मोर, मोर यानी अधिक, और वह अधिक पानी की तलाश वाले स्थान को खोज, खोजने के लिए निकल पड़े। एक crab was worried about its future. Future यानी भविष्य, क्रेब यानी केकड़ा, वरीड यानी चिंतित। एक केकड़ा अपने भविष्य को लेकर बहुत चिंतित था। While birds can fly off, birds, birds यानी पक्षी, फ्लाई मीन्स उड़ना, और पक्षी उड़ सकते थे। एनिमल्स कैन रन ऑफ, और जानवर भाग सकते थे। The crab was annoyed that he could not get out of the lake. Annoyed यानी नाराज होना, क्रेब यानी केकड़ा, और केकड़ा इस बात से नाराज था कि वह झील से बाहर नहीं निकल सकता था। And survive till he search another lake to live in. Survive यानी जीवित, और तब तक जीवित नहीं रह सकता था जब तक कि वह रहने के लिए दूसरी झील नहीं, दूसरी झील की तलाश नहीं कर लेता।
A crane flew to the lake in search of food. Food यानी भोजन, क्रेन यानी सारस, फ्लू यानी उड़ना, लेक यानी झील, सर्च यानी खोजना, और सारस भोजन की तलाश करने के लिए वह झील की ओर उड़ पड़ा। She knew that the lake was fast drying. Knew यानी जानना, लेक यानी झील, फास्ट यानी जल्दी, ड्राई यानी सूखना, और वह जानती थी कि झील जल्दी से सूख रही है। She was hoping to get a nice catch her. Catch यानी पकड़ना, होपिंग यानी आशा, और उसे एक अच्छा कैच पकड़ने की उम्मीद थी। She she saw the sorrow filled crab seated on a rock and weeping. Weeping यानी रोना, रॉक यानी चट्टान, सीटेड यानी बैठा हुआ। दुख से भरे केकड़े को चट्टान पर बैठकर रोते हुए देखा। The the crane came near the crab and asked. Crane यानी सारस, कैम यानी गया, नियर यानी पास में, और सारस केकड़े के पास गया और पूछा, why are you crying friends, तुम रो क्यों रहे हो मेरे दोस्त। The crab replied in a sad voice. Sad voice यानी उदास, रिप्लाई यानी उत्तर देना, और उसने दुखी आवाज़ में उत्तर दिया। The lake in drying and the fish are all die. Die means मरना, ड्राई मीन्स सूखना, और लेक यानी झील सूख रही हैं और मछलियाँ मर रही हैं। I am worried about our future. मुझे अपने भविष्य को लेकर चिंतित हूँ। ये रहा केकड़ा और ये सारस। The crane said in a caring voice. Caring यानी देखभाल करना, वॉइस यानी आवाज़, और सा, सारस ने देखभाल करने की आवाज़ में कहा, come with me to the lake I live in. मेरे साथ आओ, मेरे साथ झील में, मेरे साथ झील में आओ, मैं इसी झील में रहती हूँ। There in plenty of water. Plenty in बहुत, वाटर इन पानी, और वहाँ बहुत सारा पानी है। The crab agreed happily. Agreed यानी सहमत होना, और केकड़ा खुशी से सहमत सहमत हो गया। The crane carried the crab on her back and started off to her home. Carried यानी ले जाना, हर बैक यानी पीठ पर, और सारस ने केकड़े को अपनी पीठ पर बैठाकर घर की ओर चल दिया।
The crab was seeing new palace for the crane's back. Back यानी पीठ पर, और केकड़े ने सारस की पीठ पर कर, बैठकर कई नए जगह देखी। We are almost home, और वह लगभग घर पर ही थे। सेड द Crane, सारस ने कहा। The crab look down hoping to see water filled lake. Lake in झील, फील्ड यानी भरा हुआ, सी मीन्स देखना, वाटर यानी पानी, डाउन यानी नीचे, होपिंग यानी आशा। पानी से भरी झील को देखने की आशा से केकड़े ने नीचे देखा देखा। Instead he saw heaps of bones splayed all over. Heaps यानी ढेर, बोन्स यानी हड्डियां, स्प्लिड यानी बिखरा हुआ, और उसने झील के बजाय, और उसने झील के बजाय क्या देखा? हड्डियों का ढेर बिखरा हुआ देखा। The crab understood that the crane had killed many fish and crab like him earlier. Earlier यानी पहले या पूर्व, अंडरस्टूड यानी समझना, क्रेन यानी सारस, किल्ड यानी मारना, मैन यानी बहुत, फिश यानी मछली, क्रैब यानी केकड़ा। और केकड़ा समझ गया था कि सारस मछली, कई मछलियां और मेरे जैसे केकड़े को पहले मार चुकी है। He immediately grabbed the crane's neck. Grabbed यानी पकड़ा, नेक यानी गर्दन, और केकड़े ने तुरंत सारस की गर्दन पकड़ी। With his claws and strangled her to death. Claws यानी ये पंख भी होता है और या क्या उसके जो पंजे वगैरह थे वह हैं, और उसने अपने पंजों से उसकी गर्दन को पकड़ी और तुरंत उसे मार दिया। Somehow to manage to escape to a nearby lake. इसके एस्केप यानी भाग निकलना, किसी तरह वह पास की झील से भाग निकलने में सफल रहा। चलो इसका मोरल और देखते हैं, मोरल से हमें क्या सीख मिलती है। Presence of mind pay off. Presence यानी उपस्थिति, माइंड यानी दिमाग, मन की उपस्थिति का फल मिलता है। जो भी हम तुरंत सोचते हैं कभी-कभी उसका भी फल मिल जाता है, जैसे केकड़े ने सोचा। कैसी लगी स्टोरी? अगर थोड़ी भी पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। आपका दिन शुभ हो। Thank you.